हेलो एंड वेलकम, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स तक, मैं हूं धीरज। बात करेंगे Rohit Sharma की, बात करेंगे IPL 2025 की। आप मेरे पीछे तस्वीर देख रहे हैं, उसमें साफ तौर पे लिखा है IPL 2025 में कहां नजर आएंगे Rohit Sharma. अब यह सवाल इसलिए है क्योंकि जिस हिसाब से Rohit Sharma का वर्ल्ड कप गया है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप गया है, हर कोई चाहेगा उन्हें अपनी टीम का ओपनर बनाना। और आप सभी को पता है कि अभी तक आईपीएल के जो रिटेंशंस का है, कितने रिटेंशन होने हैं या कितने नहीं होने, ये नहीं आया, लेकिन स्पेकुलेशंस जो कह सकते हैं उसका जो बाजार है ना थोड़ा गर्म हो चुका है। अब अगर Rohit Sharma को मुंबई रोक लेती है, अगर रिटेंशंस अगर आ जाते हैं, फॉर एग्जांपल बात करिए 8 रिटेंशंस आते हैं और मुंबई रोक, रोक लेती है, तो बात अलग है, फिर ये सारी चीजें यहीं की यहीं खत्म की खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर रोहित को मुंबई इंडियंस रिलीज कर देती है, जिस तरह से चल रहा है, जिस हिसाब से पिछला सीजन देख के लगा है, तो फिर Rohit Sharma आपको कहां नजर आएंगे? ये हर किसी के मन में होता है और हर कोई चाहेगा जिस हिसाब से Rohit Sharma का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप गया था, क्या बल्लेबाजी की थी, जो स्टार्क ने फाइनल जीता है उस स्टार्क को उन्होंने कितना बुरी तरह मारा है, आप सबने देखा। तो कौन सी ऐसी टीम होगी, कौन कौन सी ऐसी टीम होगी जो ये सोच रही होगी कि Rohit Sharma उनके रडार में होंगे। तो चलिए एक काम करते हैं, आपको बताते हैं कि कौन कौन सी ऐसी टीमें हैं जो सोचेंगी यार कि यार रोहित को ना अपने पास रख लेना चाहिए या इन पे बय करना चाहिए एज लीडर भी एज बल्लेबाज भी। तो ये आपके सामने है। अब आप इसमें देखेंगे कि रोहित के पीछे जो सबसे पहला, क्योंकि इस आईपीएल की सबसे महंगी फ्रेंचाइजी जो है वो है lucknow super giants. अब लखनऊ भी जा सकती है रोहित के पीछे, क्यों? क्योंकि आपको पता है एक वीडियो वायरल हुआ था केएल राहुल वाला, और उसके बाद हाल ही में एक पॉडकास्ट में अमित मिश्रा ने भी बोला कि यार एक बात तो है कि अब जो लखनऊ की टीम है ना वो कप्तान ढूंढेगी, तो कप्तान प्लस ओपनर बैट्समैन, यार Rohit Sharma तो मतलब फिर यहां तो मतलब ऐसा लगता है कि ये बने ही एक दूसरे के लिए। बट ये है कि जो गोयंका के साथ पिछले कुछ टाइम में जो उनके ओनर है उनके साथ रहा है एम एस धोनी को फिर कप्तानी से हटाना, फिर ये सारी चीजें करना, तो ये कहीं ना कहीं Rohit Sharma को भी डराएगा कि अगर इनके साथ जाते हैं तो भविष्य कैसा होता है, ये बात की बात है। अब Rohit Sharma के साथ एक दूसरी चीज है, अब यहां देख सकते हैं आप, देखें पंजाब भी जा सकते हैं Rohit Sharma, पंजाब भी जा सकती है Rohit Sharma के पीछे। पंजाब क्यों? Rohit Sharma के साथ एक चीज तो आपको माननी पड़ेगी, जिस जिस टीम के साथ गए हैं ट्रॉफी उठाई है, चाहे वो डेक्कन चार्जर्स हो चाहे वो मुंबई इंडियंस हो, 5 बार। अब वो तीसरी फ्रेंचाइजी जाएंगे तो यार पंजाब भी बोलेगी यार हमने ऐसा, हम भी तो ऐसी फ्रेंचाइजी है, और पंजाब को भी जरूरत है। आपको याद होगा पिछला सीजन आपने देखा होगा शिखर धवन कप्तान होते थे, अब शिखर धवन का बीच में इंजरी हो गई, कंधा बोल गया, तो अब उसके बाद आपको नजर नहीं आए। तो कहीं ना कहीं पंजाब भी सोचेगी यार कि अगर Rohit Sharma हमारे पास आ जाए तो एक ब्रांड वैल्यू भी बढ़ जाएगी, और पंजाब का भी आप जानते हैं कि जो फैंस है वो बड़े ही पैशनेट है, तो ये भी एक हो सकता है कि बतौर कप्तान और एक ओपनर बल्लेबाज उनको भी यहाँ पे एक अच्छा खिलाड़ी मिल सकता है। अब एक तीसरी चीज है, यहां बात करेंगे दिल्ली कैपिटल्स की। अब ये चीज है कि ऋषभ पंत अगर छोड़ के आते हैं तो रोहित कप्तान के तौर पे भी आपको नजर आएंगे, और आपको याद होगा पिछला सीजन आप याद करें तो दिल्ली की जो ओपनिंग थी वो करते थे कौन? डेविड वार्नर और मिचेल मार्श। लेकिन जब दिल्ली अंत में आती है तो खत्म करते करते जब उनका सीजन ओवर होने वाला होता है तो ओपनिंग कौन करता है?
जैक फ्रेजर मैकगर्क और अभिषेक पोरेल। तो सोचिए कितना बदलाव आया। तो कहीं ना कहीं दिल्ली भी जा सकती है कि अगर उनके पास एक ओपनर चाहिए तो सोचिए जैक फ्रेजर मैकगर्क और साथ में Rohit Sharma और फिर नीचे ऋषभ पंत तो है ही ना। तो यह भी एक समीकरण हो सकता है कि ऋषभ पंत के रहते भी Rohit Sharma जा सकते हैं दिल्ली। ये बात अलग है कि जब थोड़ा खबरें ऐसी भी आई थी कि जब रोज जब हार्दिक पांड्या का ट्रेड, जब हार्दिक पांड्या को लेकर आई थी कौन, मुंबई इंडियंस, तब भी ये सवाल चल रहे थे थोड़ा सा कि शायद मुंबई इंडियंस ट्रेड करना चाहती थी Rohit Sharma को उस वक्त दिल्ली से, लेकिन वो हो नहीं पाया था। अब ये भी देखना होगा। अब चौथा ऑप्शन है जो आपके सामने है, गुजरात को भी ओपनर की तलाश है। क्यों है? क्योंकि गुजरात का टॉप ऑर्डर भाई साहब आप देखो थोड़ा सा उतना अच्छा नजर नहीं आता, अच्छा नजर नहीं आता इन टर्म्स की वहां पे एक बड़ा चेहरा नहीं है, ठीक है। अब वहां पे आपने देखा कि ये शुभमन गिल तो आपको नजर आते ही आते हैं, फिर रिद्धिमान साहा, अब साहा के साथ भी ऐसा हो चुका है कि थोड़ा सा ना पांच छह गेंद नजर आएंगे, सात आठ गेंद फिर चले आते हैं, तो उनको एक वहां पे ओपनर चाहिए। कहीं ना कहीं उनके पास साई सुदर्शन भी है, बट फिर वो वन टू थ्री का जो किरदार है ना उसमें एक ऐसा बैट्समैन चाहिए जो शुभमन गिल को के साथ थोड़ा अच्छे से बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो Rohit Sharma यहां पर भी है। अब चौथी और आखिरी आखिरी जो विकल्प आप देख रहे हैं केकेआर टीम से जुड़ने की, क्योंकि Rohit Sharma ने खुद कहा था एक, एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा था कि यार अगर मुझे मौका मिलता है, कि अगर मुझे कभी चांस मिलता है कि आगे अगर मुंबई मुझे अपने पास नहीं रखती है तो मेरे को किस टीम से खेलना है, तो उन्होंने कहा था कोलकाता नाइट राइडर्स। अब देखना होगा कि क्या कोलकाता, क्योंकि कोलकाता में भी आपको पता है जिस हिसाब से उनकी टीम है, श्रेयस अय्यर भी ऐसा लगता है कि बड़े आम साधारण से बल्लेबाज उनके पास नजर आते हैं, क्या वो वहां जा सकते हैं? और जा भी सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और बाकी भी टीम है, लेकिन बाकी टीमों के पास आप देखेंगे तो उनके पास जो चॉइसेस हैं थोड़ा अलग है। Rohit Sharma के लिए कुछ टीमें हैं जो उनके रडार पे, जो ये टीम है जो रोहित को मतलब कोशिश करेंगे कि हम किसी तरह ले सके। अब देखते हैं कि कौन से रंग में, किस रंग में Rohit Sharma नजर आएंगे। ये सामने आपकी चार तस्वीरें, पंजाब के रंग में, लखनऊ के रंग में, केकेआर के रंग में या गुजरात के रंग में। तो वक्त ही बताएगा कि कहां नजर आते हैं, कितने रंग में नजर आएंगे या वो वहीं नजर आएंगे जहां उन्होंने पांच आईपीएल ट्रॉफी जीती है, मतलब उनका इलाका, उनका एरिया मुंबई इंडियंस।